नमस्कार दोस्तों, Crescent education classes में आप सभी का स्वागत है। I hope आप सभी लोग हेल्दी होंगे और अच्छी तैयारी कर रहे होंगे आगामी एग्जाम की। हमारे द्वारा भी दोस्तों विशेष सीरीज चलाई गई है शिक्षण अभिरुचि के नाम से, जिसमें दोस्तों हम आपको स्पेशल लेक्चर प्रोवाइड करवा रहे हैं रेगुलर इंटरवल पर। ये सीरीज दोस्तों आपको मदद करेगी आगामी उत्तराखंडप्रवक्ता स्क्रीनिंग, उत्तराखंड एलटी और ctet, यूटीटी, अन्य सभी दोस्तों ऐसे एग्जाम जहां पर दोस्तों आपसे टीचिंग एप्टीट्यूड पूछा जाता है, तो वहां पर सभी जगह आपको यह सीरीज हेल्पफुल रहने वाली। हमने अभी तक दोस्तों इस सीरीज में तीन लेक्चर दोस्तों अपलोड कर दी हैं, जिसमें हमने आपको शिक्षक के बारे में बताया था, शिक्षण अभिरुचि क्या होती है उसके बारे में बताया था, शिक्षण अभिवृत्ति क्या होती है इसके बारे में बताया था। अभी तक अगर आपने वो तीनों क्लासेस नहीं देखी हैं तो उसको जरूर देख लेना, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। आज हम दोस्तों इन टॉपिक्स पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न सॉल्व करेंगे, तो आज की क्लास दोस्तों पूरी देखिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आज के क्वेश्चंस देखिए जो कि टीचिंग एटीट्यूड एंड एप्टीट्यूड पर दोस्तों आधारित है। अध्यापक को निम्न में से किसे महत्व देना चाहिए? आपको सबसे जो राइट आंसर है दोस्तों वो देना होता है। यहाँ पर सभी आपको सही तरह के लगते हैं, लेकिन जो उसमें से सबसे उपयुक्त आंसर होता है दोस्तों वो आपको देना होता है। प्रधानाचार्य से अच्छे संबंध बनाना, छात्रों के भविष्य को लेकर चिंतित रहना, कक्षा में समर्पण भाव से शिक्षण करना, या फिर उपरोक्त सभी। अब देखिए प्रधानाचार्य से अच्छे संबंध बनाना ये दोस्तों शिक्षक के लिए अपने पर्सनल फायदे के लिए है, लेकिन इसका छात्र से कोई भी संबंध नहीं है, आपके शिक्षण कार्य से इसका कोई भी लेना देना नहीं है। तो ये दोस्तों तो बिल्कुल ही गलत आंसर है। इसके अलावा छात्रों के भविष्य को लेकर चिंतित रहना अच्छी बात है, लेकिन उस दिशा में कोई सार्थक कदम ना उठाना या शिक्षण कार्य में अपना योगदान ना देना भी दोस्तों महत्वहीन है। तो यानी कि दोस्तों भविष्य को लेकर चिंतित रहना भी गलत आंसर है। कक्षा में समर्पण भाव से शिक्षण करना ही सबसे उपयुक्त इसका दोस्तों आंसर है। तो अध्यापक को कक्षा में समर्पण भाव से शिक्षण करना चाहिए, क्योंकि इस समय पर दोस्तों जो छात्र हित है वो ही प्राथमिक है। यानी कि दोस्तों इस समय पर जो हमारी शिक्षा प्रणाली है वो छात्र केंद्रित, बाल केंद्रित है। तो कक्षा में समर्पण भाव से शिक्षण करना ही सबसे बेस्ट है। तो सी वाला ऑप्शन करेक्ट। ऐसे ही अगला प्रश्न देखेंगे, अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान क्या है, सबसे वैल्यूएबल क्या है। चारों ऑप्शन दोस्तों आपको ऐसा लगेगा कि सब सही है, लेकिन इनमें से सबसे उपयुक्त आंसर है दोस्तों वो देना है। उसकी नौकरी है, उसकी शिक्षण के प्रति आस्था है, छात्रों का विश्वास है, या फिर उसकी गरिमा एवं मर्यादा है। देखिए दोस्तों जैसे कि उसकी नौकरी है तो नौकरी उसके लिए पर्सनली मूल्यवान है, लेकिन सबसे ज़्यादा मूल्यवान दोस्तों बात कीजिए ऐसी दोस्तों अगर शिक्षण के प्रति आस्था है, देखिए एक शिक्षक है उसकी शिक्षण के प्रति आस्था तो अच्छी है, लेकिन अगर छात्रों का उस पर विश्वास नहीं है तो कहीं ना कहीं शिक्षण में कार्य में कहीं ना कहीं कोई कमी है। तो छात्रों का विश्वास दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण है। गरिमा एवं मर्यादा वो भी दोस्तों कहीं ना कहीं जो अध्यापक है अध्यापक केंद्रित है, यानी कि जो गरिमा और मर्यादा है वो अध्यापक से संबंधित है। तो छात्र आप पर कितना विश्वास करते हैं, यानी कि दोस्तों अगर आप शिक्षण कार्य बहुत अच्छा करते हैं, बहुत अच्छा अगर आपका एटीट्यूड है, एप्टीट्यूड है टुवर्ड्स स्टूडेंट्स, तो छात्र आप पर दोस्तों विश्वास करेंगे। वही विश्वास को दोस्तों बनाए रखना है और उसी से ही दोस्तों आपको और मोटिवेशन मिलेगा ताकि आप और अच्छा दोस्तों कर पाएँ। तो छात्रों का विश्वास दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण है। कई बार क्या होता है कि आपके शिक्षण के प्रति आस्था तो बहुत अच्छी होती है, लेकिन आप छात्रों के लिए कुछ नहीं कर पाते हो। यानी कि दोस्तों आपका शिक्षण तो बहुत अच्छा है, लेकिन आप उसको छात्रों तक कन्वे नहीं कर पाते हो। Teaching is all about to express yourself. आपको भले ही कम आता है, लेकिन आप जितना ज़्यादा अपने छात्रों के लिए कर सकते हो, वही छात्र आप पर क्या करेंगे, विश्वास करेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे, नीचे देखिए कथन दिया जा रहा है, यदि यह कथन सत्य है तो आपका उत्तर क होगा, यदि कथन असत्य है तो आपका उत्तर ख होगा, यदि कथन केवल एक मत है तो उत्तर ग होगा, यदि कथन दुराग्रह है तो उत्तर ग होगा। ठीक है, कथन क्या है पहले ये पढ़ लेते हैं, फिर इन चारों में से एक ऑप्शन करेक्ट होगा। जो लोग शिक्षण व्यवसाय को अंतिम विकल्प के रूप में मजबूरी में अपनाते हैं वे कभी भी अच्छे शिक्षक नहीं बन सकते। देखिए लाइन है, ये लाइन देखिए, ये कह रहा है कि भैया जो लोग शिक्षण व्यवसाय को अंतिम विकल्प के रूप में मजबूरी में अपनाते हैं, जो कि जनरली दोस्तों होता है और काफ़ी समय से होता हुआ आया है, लेकिन अब दोस्तों ये चीज़ें काफ़ी चेंज हो रही हैं, तो वे कभी भी अच्छे शिक्षक नहीं बन सकते। तो आपके मत में क्या है? देखिए ये दोस्तों एक तरह का दुराग्रह है, ये दुराग्रह है। देखिए ऐसा कहना कि अगर कोई शिक्षण व्यवसाय को अंतिम विकल्प के रूप में मजबूरी में अपना रहा है तो वे अच्छे शिक्षक नहीं बन सकते। देखिए जो शिक्षक है वो मैं, हमने आपको पहले ही बताया है कि जब हमने एटीट्यूड और एप्टीट्यूड के बारे में दोस्तों बताया था तो आपको ये बताया था कि जो दोस्तों जो अभिवृत्ति है अगर वो आपकी सकारात्मक है, ठीक है, और अगर आप अभिरुचि में कार्य करते हैं अपनी, यानी कि जो आप एप्टीट्यूड है, जो आप जित-, जितना आप शिक्षण प्रशिक्षण लेंगे, शिक्षण के सामान्य सिद्धांत जानेंगे, शिक्षण सूत्र जानेंगे, उनका आप दोस्तों आप अच्छी तरह से प्रयोग करेंगे, जितना आप अपने शिक्षण कौशलों को मजबूत बनाएंगे तो उतना ही दोस्तों आपका एप्टीट्यूड अच्छा चला जाए, होता चला जाएगा। तो आपकी अगर सकारात्मक अभिवृत्ति है और अगर आपकी अच्छी अभिरुचि है जो कि दोस्तों अर्जित की जाती है समय के संग संग, तो आपको अच्छा शिक्षक बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। ठीक है, तो अच्छे शिक्षक वो नहीं बन सकते, ये बिल्कुल भी गलत है, ये एक दोस्तों दुराग्रह है। तो जो लोग शिक्षण व्यवसाय को अंतिम रूप में अपनाते हैं, अंतिम विकल्प के रूप में भी अपनाते हैं, वे भी दोस्तों अच्छे शिक्षक बन सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन देखेंगे, आपकी दृष्टि में अच्छी समय तालिका के लिए क्या आवश्यक है। देखिए दोस्तों ये एप्टीट्यूड और एटीट्यूड के क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें आपके देखा जाएगा कि आपका क्या दृष्टिकोण है, ठीक। तो कठिन विषयों के कालांश सुबह में रखे जाएं, यानी कि जो कठिन सब्जेक्ट होते हैं उनके पीरियड सुबह रखने चाहिए। दो कठिन विषयों के पीरियड के बीच में एक आसान विषय का पीरियड रखा जाए। पीरियड की क्रियाओं में विविधता का प्रावधान हो, उपरोक्त सभी। तो देखिए देखा जाए तो इसके चारों ऑप्शन दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हैं। हमेशा आपने देखा होगा कि स्कूल में जो कठिन विषय होते हैं, जैसे कि मान लेते हैं गणित का विषय है आपका तो उसका पहला पीरियड होता है या फिर दूसरा पीरियड होता है, ठीक है। स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में ही आप थोड़ा सा ऐसे विषय जो कि आसान होते हैं वो नहीं रखते, क्योंकि उस समय पर बच्चा फ्रेश माइंड से आता है स्कूल में, ठीक है। तो कठिन विषयों के कालांश को सुबह में रखा जाना चाहिए, बिल्कुल सही है। और बिल्कुल दो कठिन विषयों के कालांश के बाद मान लेते हैं कि अगर दो कठिन विषयों के पीरियड हो गए, उसके बाद एक आसान विषय का पीरियड रखा जाना चाहिए, ठीक है। और इनकी जो क्रियाएं हैं उनमें भी क्या होनी चाहिए, विविधता, यानी कि इसमें थोड़ा सा विविधता, डाइवर्सिटी टाइप की होनी चाहिए, प्रावधान इसका होना चाहिए। तो बिल्कुल दोस्तों बिल्कुल सही है, अच्छी टाइम टेबल ऐसे ही बनती है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्राइमरी कक्षाओं में शिक्षा स्तर सुधारने के लिए आपका क्या सुझाव है? अगर आप प्राइमरी कक्षाओं में शिक्षा के स्तर को सुधारना चाहते हैं तो आपके क्या सुझाव हो सकते हैं? अध्यापकों की जवाबदेही सुनिश्चित की जाए, स्कूलों में निगरानी के स्तर को सुधारा जाए, कक्षाओं एवं वर्गों की संख्या के अनुरूप शिक्षकों की नियुक्ति की जाए और उपरोक्त सभी। तो आप देखेंगे दोस्तों इसके चार ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हैं। अध्यापकों की जवाबदेही दोस्तों स्पेशली अगर प्राइमरी स्तर की हम बात करें तो वहाँ पर दोस्तों जो बच्चे हैं उनके लिए अध्यापकों की जवाबदेही सुनिश्चित करना बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। स्कूली में निगरानी के स्तर को सुधारा जाए। देखिए आपको पता है भाई प्राइमरी स्तर की हम बात करें, जैसे मैं बात करता हूँ वन टू फाइव, ठीक है, इवन सिक्स टू एट के जो बच्चे होते हैं दोस्तों उन पर निगरानी को रखा जाना इंपॉर्टेंट है। अगर हम सीनियर लेवल पे बात करें तो वहाँ पर आप फिर भी थोड़ा सा ढिलाई बरत सकते हैं, लेकिन आप प्राइमरी कक्षाओं की हम बात करते हैं तो वहाँ पर तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि उन बच्चों पर ध्यान रखा जाए, ठीक है। कक्षाओं एवं वर्गों की संख्या के अनुरूप शिक्षकों की नियुक्ति की जाए। बिल्कुल, जैसे कि आपकी जितनी कक्षाएँ हैं, जैसे कि मान लेते हैं फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, और उसके भी जैसे पार्ट होते हैं second A, second B, second C, तो उसके अनुरूप ही दोस्तों शिक्षकों की नियुक्ति की जानी चाहिए। अब मानक दोस्तों बने हुए हैं कि प्रत्येक इतने स्टूडेंट पर इतना शिक्षक होने चाहिए। जैसे मैं कहता हूँ भाई तीस रेशियो एक का मानक है, यानी कि प्रत्येक तीस स्टूडेंट पे एक टीचर होना चाहिए, तो उसी के अनुरूप होना चाहिए। कई बार क्या होता है कि सौ सौ बच्चे होते हैं उन पर एक टीचर होता है, तो वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि वो जो शिक्षक है वो प्रत्येक बच्चे पर फिर ध्यान नहीं दे पाएगा और ऐसे में अनुशासनहीनता का माहौल ही बना रहेगा और फिर डेफिनेटली अनुशासनहीनता आएगी तो फिर शिक्षण का स्तर अपने आप ही क्या होगा, डाउन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, छात्र किस प्रकार के अध्यापकों को पसंद करते हैं? एज ए स्टूडेंट आप किस तरह के अध्यापक को पसंद करेंगे? आप खुद ही समझ सकते हैं, जो उनकी समस्याओं का हल करने में रुचि लेता है, जिससे उन्हें शारीरिक दंड का भय नहीं होता, जो टेस्टों की कॉपियाँ जांचने के बाद तुरंत उन्हें पुष्ट पोषण देता है, या फिर उपरोक्त तीनों। अब देखिए दोस्तों, अगर आप पहला ऑप्शन देखें तो जो उनकी समस्याओं को हल करने में इंटरेस्ट लेता है, अगर कोई ऐसा शिक्षक है जो आपकी समस्याओं पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता है तो आप ऐसे शिक्षक को कभी भी पसंद नहीं करेंगे। तो जो इंटरेस्ट लेगा आप उसको डेफिनेटली पसंद करेंगे।
अब कुछ ऐसे छात्र होते हैं जिनसे, जिससे उन्हें शारीरिक दंड का भय नहीं होता, तो ऐसे टीचर को भी काफ़ी सारे जो छात्र हैं दोस्तों वो पसंद करते हैं। अब ये देखिए, ये भी दोस्तों आपका क्या अलग-अलग सिस्टम है। देखिए कुछ लोगों को तो ऐसा होता है कि जिससे शारीरिक दंड का भय होता भी है, ऐसे टीचर्स को भी पसंद करते हैं, लेकिन हम यहाँ पर बात जनरली करेंगे तो जिससे उन्हें शारीरिक दंड का भय नहीं होता, ये एक स्टूडेंट को लेकर नहीं है, ये अलग-अलग स्टूडेंट को लेकर विचार है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे छात्र ऐसे होते हैं जिनको शारीरिक दंड का भय नहीं होगा टीचर से, तो वो भी उसको पसंद करेंगे, तो ये भी बिल्कुल सही है। इसके अलावा देखिए कुछ ऐसे छात्र होते हैं जिनको अपना तुरंत परिणाम चाहिए होता है। जैसे आपकी कोई किसी ने कॉपी टीचर ने जांची, उसके बाद तुरंत उसने बता दिया कि तुम्हारे अंदर ये ये कमियां हैं, तुम इसका निराकरण करो, या फिर कोई एक ऐसा शिक्षक है जो आपको बता रहा है कि तुमने यहाँ पर ये ये बहुत अच्छा किया और ये बहुत अच्छा है, इसको और अच्छे से करो। तो ये ऐसे जो शिक्षक फीडबैक देते हैं, यानी कि पुष्ट पोषण देते हैं, ऐसे शिक्षकों को भी छात्रों द्वारा पसंद किया जाता है। तो इस तरह से देखा जाए तो डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए, शिक्षा के प्रचार प्रसार से क्या होता है? शिक्षा के प्रचार प्रसार से लोकतंत्र मजबूत होता है, आर्थिक विकास की दर बढ़ती है, अंधविश्वास में कमी आती है, या फिर उपरोक्त सभी। अब आप अगर इसका ऑप्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों देखें, शिक्षा के प्रसार प्रसार से लोकतंत्र मजबूत होता है। देखिए हमारा जो देश है दोस्तों क्या है, डेमोक्रेटिक है, ठीक है ना, डेमोक्रेसी है हमारे देश में। डेमोक्रेसी क्यों है? क्योंकि दोस्तों हमारा जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है वो जनता के द्वारा निर्वाचित होता है, यानी कि जो समस्त पावर है वो किसके अंदर है, जनता में। तो अगर जो जनता है दोस्तों वो अगर शिक्षित होगी तो उसको पता होगा कि किस तरह का अपना नेता चुना जाए, वो उसके प्रति अवेयर रहेगी, यानी कि दोस्तों कहीं ना कहीं जो डेमोक्रेसी है वो मजबूत होगी। अगर जो जनता है वो अशिक्षित है तो फिर वो क्या करेगी, किसी भी ऐसे ऐसे नेता को अपना मतलब नेता बना देगी, ठीक है ना, या फिर उनको पता ही नहीं होगा, या फिर वोट ही नहीं देंगे, ठीक है। तो लोकतंत्र दोस्तों इससे क्या होता है, मजबूत होता है। लोकतंत्र का मतलब ये है कि जहां पर जनता का राज हो, ठीक है ना। और इसके बाद हम बात करते हैं आर्थिक विकास की दर बढ़ती है। बिल्कुल अगर कोई व्यक्ति शिक्षित है तो वो दोस्तों क्या करेगा, अपना आर्थिक विकास करेगा, उसको रोजगार मिलेगा। तो आर्थिक विकास की दर क्या होती है, बढ़ती चली जाती है। एक शिक्षित व्यक्ति है दोस्तों वही रोज को भी रोजगार मिलता है, ठीक है, रोजगार में बढ़ोतरी होती है। इसके अलावा अंधविश्वास में कमी आती है। देखिए अंधविश्वास कौन करते हैं, अशिक्षित लोग ज़्यादातर होते हैं, ठीक है। तो ऐसे जो आपके अंधविश्वास है उनमें कमी आती चली जाती है। शिक्षित व्यक्ति अंधविश्वास नहीं करता है, ठीक है, अंधविश्वास काफ़ी हद तक दोस्तों उसमें कम हो जाता है। तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, यदि किसी कक्षा में अधिकांश छात्र प्रायः ऊँघते हुए पाए जाते हैं तो, अब देखिए किसी भी कक्षा में अगर छात्र ऊँघते हुए पाए जाते हैं तो उसके कई सारे दोस्तों कारण हो सकते हैं। सबसे पहले देखिए छात्रों में कोई कमी हो सकती है, शिक्षण में कोई कमी हो सकती है, कक्षा के भौतिक वातावरण में कोई कमी हो सकती है, या फिर उपरोक्त सभी। तो डी वाला ऑप्शन दोस्तों इसका बिल्कुल करेक्ट है। देखिए अगर कोई छात्र है ऊँघते हुए पाया जा रहा है तो इसका मतलब यही नहीं है कि छात्र ही उसके लिए दोषी है। कई बार क्या होता है कि जो शिक्षक है उसका शिक्षण स्टाइल ही ऐसा होता है कि जो छात्र है वो क्या होते हैं, बोर हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा छात्रों में डेफिनेटली क्या हो सकती है, कमी हो सकती है कि भैया हो सकता है कि एक अच्छा शिक्षक है उसके सामने भी जो छात्र है वो ऊँगते हुए पाए जाए, मतलब कि उसको उसमें इंटरेस्ट ना हो। देखिए, समस्यात्मक बालक हर जगह होते हैं, तो उस हिसाब से छात्रों में तो कमी होती है, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन शिक्षण कार्य में भी दोस्तों कमी हो सकती है। और कभी कभार जो कक्षा का एनवायरनमेंट होता है वो इस तरह का हो जाता है कि शिक्षक भी अच्छा पढ़ा रहा होता है, छात्र भी इंटरेस्ट ले रहे होते हैं, लेकिन कभी कभार जो चीज़ें हैं वो इतनी ऊपर चले जाती हैं या वातावरण दोस्तों इस तरह से बन जाता है कि वो एनर्जेटिक नहीं रह पाता, यानी कि जैसे कहते हैं क्लास में आप लाइव नहीं रह पाते। कभी कभार बहुत लंबा लंबा अगर आप शिक्षण लेते हैं, व्याख्यान लेते हैं, तो भले ही शिक्षक भी बहुत अच्छा हो और छात्र भी उसमें इंटरेस्ट लेते हो, लेकिन कभी कभार क्या होता है कि उनकी कैपेबिलिटी है उससे ऊपर चली जाती है वो चीज़, तो वहाँ पर भी जो छात्र हैं थोड़ा सा बोर हो जाते हैं, ठीक। तो वो भी दोस्तों एक कारण हो सकता है। तो इसका मतलब है कि डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा अध्यापक आलोचना का पात्र नहीं बनेगा, यानी कि ऐसा शिक्षक जिसको क्रिटिसाइज नहीं किया जाएगा। वह जो लगातार पढ़ाई जा चला जा रहा है और इस बात की कोई परवाह नहीं करता कि विद्यार्थी क्या सीख रहे हैं, वह जो समय पर कक्षा में आता है और इस बात पर कोई ध्यान नहीं देता कि विद्यार्थी भी समय से कक्षा में आए, और वह जो अपने विषय के बारे में बहुत अधिक तो नहीं जानता किंतु अपने विद्यार्थियों को बहुत अधिक जानने के लिए प्रेरित करता है, वह जो नैतिकतावादी और अपने छात्रों को सदैव नैतिकता का ही पाठ पढ़ाता रहता है। तो आप देखिए इसका आंसर आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये भी नेगेटिव है, ये भी दोस्तों आपका नेगेटिव है, ये दोस्तों भी काफ़ी हद तक दोस्तों नेगेटिव की श्रेणी में ही डालेंगे। वैसे देखा जाए तो इसको उदासीन ही मानेंगे हम, क्योंकि नैतिकतावादी होना और अपने छात्रों को सदैव नैतिकता का, नैतिकतावादी अच्छी बात है, नैतिक गुण होने चाहिए, लेकिन सदैव छात्रों को नैतिकता का ही पाठ पढ़ाना वो उनके लिए, उनके भविष्य के लिए उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि आपको फाइनली क्या करना है, छात्रों का हित देखना है, ठीक है ना। तो सदैव अगर वो नैतिकता का ही पाठ पढ़ाएगा तो बाकी चीज़ें कब करवाएगा, ठीक है। तो वह जो अपने विषय के बारे में बहुत अधिक तो नहीं जानता किंतु अपने विद्यार्थियों को बहुत अधिक जानने के लिए प्रेरित करता है। तो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि teaching is all about to express your knowledge in front of your students. चाहे दोस्तों आप बहुत ज़्यादा नहीं जानते हैं, लेकिन जितना भी अगर आप जानते हैं वो दोस्तों आप छात्रों को इस तरह से बताते हैं कि छात्रों को वो चीज़ पूरी तरह से कन्वे हो जाती है और छात्र उसमें उत्सुकता दिखाते हैं और छात्र ये चाहते हैं कि भैया और आप सिखाएं, यानी कि वो और जानने के लिए छात्रों को प्रेरित करता है, यानी कि मोटिवेट करता है। तो उस सेंस में उस शिक्षक की कभी भी क्रिटिसिज्म नहीं हो सकता। अगला प्रश्न देखेंगे, अच्छा शिक्षण प्रकार्य है। अच्छा शिक्षण क्या है? प्रधानाचार्य के अच्छे नेतृत्व का, कि प्रधानाचार्य बहुत अच्छा लीडरशिप करते हैं। शिक्षकों की विद्वता के उच्च स्तर का, यानी कि शिक्षक बहुत विद्वान है, उनका हाई लेवल है, ठीक है। शिक्षण व्यवसाय के प्रति ईमानदारी और निष्ठा का, या फिर उच्च शिक्षण योग्यताओं एवं विधियों का। ठीक है, अच्छा प्रश्न है दोस्तों। देखिए पहले दो ऑप्शन तो बिल्कुल गलत हो जाते हैं। एक शिक्षक है वो कितना ही एजुकेटेड है, कितना ही हाई लेवल का आपका विद्वान है, तो वो एक अच्छा शिक्षक हो ये जरूरी नहीं है। ऐसा होता तो हर जो आईएएस होता वो शिक्षक बन जाता, ठीक है। तो अब ये आप समझ सकते हैं कि जो शिक्षक है आईएएस होता है, बहुत नॉलेज होती है उनमें, तो उनके विद्वता का स्तर बहुत काफ़ी हाई होता है, तो जरूरी नहीं कि वो एक अच्छा टीचर हो, ठीक है। शिक्षण व्यवसाय के प्रति ईमानदारी और निष्ठा का उच्च शिक्षण योग्यताओं विधियों का, देखिए उच्च शिक्षण योग्यताएँ आपके अंदर हैं और विधियाँ भी बहुत हैं, अच्छी विधियाँ हैं, लेकिन अगर दोस्तों आपके अंदर निष्ठा नहीं है, ईमानदारी नहीं है अपने प्रोफेशन के प्रति, तो कहीं ना कहीं आप दोस्तों वहाँ पर अच्छा शिक्षण प्रक्रिया नहीं बना पाएँगे। तो शिक्षण व्यवसाय यानी कि आपका जो शिक्षण व्यवसाय है उसके प्रति आप ईमानदार हैं और पूरी निष्ठापूर्वक कार्य करते हैं, तो दोस्तों आप एक अच्छे शिक्षक कहलाएँगे और आपका जो शिक्षण है वो भी उच्चतम स्तर का होगा, ठीक है। भले ही आपके अंदर कितनी ही शिक्षण अच्छी योग्यताएँ हैं, विधियाँ हैं, लेकिन आप उसको सही तरीके से बच्चों के सामने प्रेजेंट नहीं करते हैं। प्रेजेंट नहीं करते हैं का मतलब है कि करना ही नहीं चाहते हैं, ईमानदार है ही नहीं, है ना। कई बार क्या होता है, बहुत अच्छे शिक्षक होते हैं लेकिन वो क्लास में पढ़ाते ही नहीं, वो पढ़ाना भी नहीं चाहते हैं, मतलब उनके अंदर योग्यता बहुत तगड़ी होती है, बहुत अच्छी विधियों का यूज़ भी करते हैं, लेकिन जब पढ़ाएँ तब ना, तो कई सारे बार ऐसा भी प्रॉब्लम देखी गई, तो उससे छात्रों का कोई भला नहीं होता है, ठीक। तो इसलिए शिक्षण व्यवसाय के प्रति ईमानदारी भी होनी चाहिए, निष्ठा भी होनी चाहिए, पूरी निष्ठापूर्वक कार्य करना चाहिए। अब इनमें से दोस्तों आपने बताना है कि निम्न में से कौन सा कथन सर्वाधिक सही है, सबसे ज़्यादा उपयुक्त कथन कौन सा करेक्ट है। अच्छा शिक्षक वही बन सकता है जो निरंतर अनुसंधान भी करता है, यानी कि रिसर्च भी करता है। अच्छा शिक्षक वही बन सकता है जो कुछ ना करके केवल पढ़ाने पर ध्यान दे, ओके। अच्छा शिक्षक वही बन सकता है जो शिक्षण पर कम तथा शोध पर अधिक ध्यान दे, या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए आपने से सबसे जो सही कथन है उस पर ध्यान रखना है। तो देखिए सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है अच्छा शिक्षक वही बन सकता है जो निरंतर अनुसंधान भी करता है। तो ये दोस्तों बिल्कुल करेक्ट है। एक अच्छा टीचर की सबसे बड़ी क्वालिटी ये होती है कि लगातार वो दोस्तों अनुसंधान भी करे, यानी कि रिसर्च भी करे। रिसर्च का मतलब ये नहीं कि आप वहाँ पीएचडी करने चले गए, उससे मतलब नहीं है। रिसर्च का यहाँ पर मतलब ये है कि आपको अपने सब्जेक्ट में लगातार रिसर्च करनी है, इन द सेंस कि आप और बेटर अपने आप में क्या इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, यानी कि आप अपनी टीचिंग स्किल्स में इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, आप बच्चों को पढ़ाने के वे में आप इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है, आप उनके होमवर्क में इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं, या आप जो भी प्रश्न पत्र बनाते हैं या जो भी आप चीज़ें करते हैं वहाँ पर दोस्तों आप रिसर्च करने की आवश्यकता है कि इसको और बेहतर किस तरीके से किया जा सकता है, या किसी टॉपिक को आप दोस्तों समझाना चाहते हैं, पढ़ाना चाहते हैं, उसमें आपके अंदर कमी रहती है, आप देखते हैं कि यार ये टॉपिक मैं अच्छा नहीं पढ़ा पाता हूँ, तो इसको कैसे रिसर्च करके अच्छा पढ़ाया जाए ताकि बच्चों को बहुत अच्छे से समझ में आए। अब जैसे इसमें कितने जो साइंस के टीचर्स होते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा होता है कि वह मॉडल का यूज़ कर सकते हैं, चार्ट का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अन्य कई संसाधन हैं जिनका वो यूज़ कर सकते हैं, यानी कि टीचिंग एड्स का वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो जो लगातार अनुसंधान भी करता है। अब अच्छा शिक्षक वही बन सकता है जो कुछ ना करके केवल पढ़ाने पर ध्यान दे, तो इससे दोस्तों क्या होगा, अच्छा शिक्षक तो नहीं बन पाएगा, वो केवल शिक्षक रह जाएगा, क्योंकि वह केवल पढ़ाने पर ध्यान देगा तो अपनी टीचिंग स्किल्स को कभी वो सुधार नहीं पाएगा। क्योंकि टीचिंग स्किल्स क्या है, आपको क्या है लगातार अपने पर भी मेहनत करनी है, ना केवल बालकों को पढ़ाना है। आपका आपने देखा होगा कि कई सारे टीचर ऐसे होते हैं जो 10 साल पहले भी वैसे ही पढ़ाते थे, आज भी वैसे ही पढ़ाते हैं, यानी कि पहले भी बोरिंग पढ़ाते थे, आज भी वही पढ़ाए, क्योंकि उन्होंने क्या किया, केवल पढ़ाने पर ध्यान दिया। वो आते हैं क्लास में पढ़ाते हैं, तो कई बार क्या होता है कि 10-15 सालों तक शिक्षक वैसे ही पढ़ाते हैं, पहले भी खराब पढ़ाते थे, अभी भी खराब पढ़ाते हैं, तो कोई भी अंतर नहीं आया। कई सारे शिक्षक ऐसे होते थे जो शुरुआत में अच्छा नहीं पढ़ाते थे, लेकिन निरंतर उन्होंने अपने में वर्क किया, अनुसंधान किया और आज वो बहुत अच्छा टीचिंग करते हैं, ठीक है। अच्छा शिक्षक वही बन सकता है जो शिक्षण पर कम और शोध पर अधिक ध्यान दे, तो ये भी गलत है। अब जो शिक्षण पर ही ध्यान नहीं देगा, केवल शोध पर ही ध्यान देता रहेगा, यानी कि अब वो यही नहीं देखा कि बच्चों को कन्वे किस करना है, कैसे करना है उस चीज़ पर, तो वो भी एक अच्छा शिक्षक नहीं बन सकता। तो शिक्षण पे तो आपने ध्यान देना ही देना, साथ ही साथ शोध पर भी ध्यान देना है। तो इस तरह से देखा जाए तो ए वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न देखेंगे, कक्षा में अध्यापक की भूमिका हो सकती है, यानी कि कक्षा में अध्यापक का क्या रोल हो सकता है। विद्यार्थियों को सूचनाएँ देना, विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रेरित करना, विद्यार्थियों को सीखने की क्षमताएँ विकसित करना, विद्यार्थियों को कोर्स पास करने के, के लिए अभ्यास कराना। अब देखिए, सबसे बड़ी बात है सूचनाएँ देना। आप वहाँ पर टीचिंग करने गए हो, आप इंफॉर्मेशन देने नहीं गए हो, ठीक है ना, तो आप कोई न्यूज़ एंकर तो हो नहीं। तो सूचनाएँ देने का मतलब ये है कि आपने उनको बस सूचनाएँ दी, अनुदेशन दिया और बस। तो विद्यार्थियों को सूचनाएँ देना तो अध्यापक की भूमिका कभी भी नहीं हो सकती। इसके अलावा विद्यार्थियों को कोर्स पर पास कराने के लिए अभ्यास कराना, तो ये तो बिल्कुल गलत है। केवल कोर्स पास करके अध्यापक डिग्री प्राप्त कर सकता है, नौकरी तो कभी प्राप्त नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए कोर्स पास नहीं कराना है, उनको नॉलेज देनी है, ठीक है, जिसका वो यूज़ करके आगामी अपने जीवन को समृद्ध कर सकें, ठीक है ना। इसके अलावा विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रेरित करना, यानी कि विद्यार्थियों को सीखने के लिए मोटिवेट करना, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। इसके अलावा विद्यार्थियों को सीखने की क्षमताएँ विकसित करना, हालाँकि दोस्तों ये जो विद्यार्थियों को सीखने की क्षमता होती है अधिकांशतः वंशानुगत होती है, मतलब जैसे आपके अंदर जो सीखने की क्षमताएँ हैं वो ज़्यादातर आपकी वंशानुगत होती है, आपके जीन्स पर आधारित होती हैं, लेकिन फिर भी अभ्यास से इनकी इन क्षमताओं को भी दोस्तों विकसित किया जा सकता है। तो ये भी दोस्तों अध्यापक के कार्य के अंतर्गत आता है, यानी कि अध्यापक की भूमिका हो सकती है। तो बी और सी दोनों के दोनों आपके करेक्ट है, तो यानी कि ये वाला ऑप्शन, यानी कि बी वाला ऑप्शन इसका दोस्तों करेक्ट हो जाता है।
अगला प्रश्न देखेंगे, छात्रों को दंड देते समय अध्यापक के मन में क्या भावना होनी चाहिए? भाई जब आप किसी छात्र को दंड देते हैं, देखिए दंड भी देना कभी-कभार आवश्यक होता है, ठीक है, पुरस्कार देना भी है तो दंड देना भी आवश्यक हो जाता है। दंड के भय से छात्र आइंदा गलती ना करे, छात्र में सुधार पैदा हो, छात्र को पीड़ा पहुंचे, छात्र अपने साथियों के सामने लज्जित होना पड़े। अब देखिए नेगेटिव स्टेटमेंट है, ये भी आपका नेगेटिव स्टेटमेंट है। ये दोस्तों आपका उदासीन है, छात्र आइंदा गलती ना करे बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन उससे ज्यादा करेक्ट क्या है कि छात्रों में वांछित सुधार हो। जब आप छात्र को दंड दे रहे हैं, आप क्यों दंड दे रहे हैं? मान लेते हैं आप क्लास में दोस्तों एक बच्चा है, वो बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है, ठीक है, तो आप उसको सुधारना चाहते हैं, उसकी गलती को सुधार, उसमें सुधार चाहते हैं, तो कभी कभार क्या कर सकते हैं, हम दंड दे सकते हैं। तो उसका मेन मोटिव क्या है कि आप वो छात्र है उसमें सुधार हो, वो शोर ना करे और मतलब कि ऑफकोर्स गलती ना करे, लेकिन उसमें वांछित सुधार आए, ठीक है, वो क्लास पे ज़्यादा अच्छे से ध्यान दे, ठीक है, कोई भी चीज़ हो सकती है। तो मेन यह है कि गलती ना करे, वही नहीं, उसके पीछे क्या है कि सुधार उस पर होना चाहिए। इसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे, अनुशासनहीनता पर एकदम किसी छात्र को क्या दंड दिया जाना चाहिए? अगर कोई बच्चा है बहुत ज़्यादा अनुशासनहीन है तो उसको क्या दंड दिया जा सकता है अधिकतम, मैक्सिमम? छात्र को स्कूल से हमेशा के लिए निकाल दिया जाना चाहिए, छात्र को स्कूल से अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दिया जाए, और यदि छात्र क्षमा मांगकर अंडरटेकिंग दे तो उसे पुनः स्कूल में ले लेना चाहिए। छात्रों पर भारी आर्थिक जुर्माना लगाना चाहिए, मैदान के दस चक्कर लगवाने चाहिए। देखिए दोस्तों ये वाला स्टेटमेंट आपका बिल्कुल गलत है। छात्रों को स्कूल से हमेशा निकाल जाना चाहिए तो इससे छात्र में क्या होगा, वांछित सुधार नहीं होगा। हमें क्या चाहिए, सुधार चाहिए। सुधार कैसे आएगा, ठीक है, क्या छात्रों पे भारी आर्थिक जुर्माना लगा के सुधार आ जाएगा? जुर्माना लगा के तो वो समझ ही नहीं पाएगा, क्योंकि जुर्माना तो उसके पेरेंट्स भरेंगे ना। मैदान के दस चक्कर लगवाना, उससे भी दोस्तों उससे ज़्यादा उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। देखिए मेन ये है कि आपने अधिकतम दंड की हम बात करें कि ज़्यादा अप्रोप्रिएट है कि छात्र को स्कूल से अनिश्चित काल के लिए आप सस्पेंड कर दो, जनरली जो कि ये होता है। लेकिन अगर वो छात्र अपनी गलती को रियलाइज करता है, क्षमा माँगता है और अंडरटेकिंग दे कि यानी कि आइंदा से ऐसी गलती नहीं होगी, यानी कि उसमें दोस्तों सुधार होगा, तो उसे पुनः स्कूल में ले लेना चाहिए। यही दोस्तों सबसे अधिकतम दंड दिया जाना चाहिए। इसके बाद अगला प्रश्न है, प्रकरण में यौन से संबंधित कोई बात आ जाने पर छात्र बहुत हर्षित एवं प्रफुल्लित हो जाते हैं, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी? देखिए एज ए टीचर अगर आपके सामने इस तरह का कोई प्रकरण आता है तो आपने किस तरह का बिहेव वहां पर करना होता है, यही तो आपका एटीट्यूड है, एप्टीट्यूड है, ठीक है ना। आप भी उनका साथ देंगे, उन्हें दंडित करेंगे, आप शिक्षण की को सामान्य अवस्था में रखेंगे, इस पर कोई उत्तेजना नहीं दर्शाएंगे, उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए आप उसका साथ देंगे ये तो बिल्कुल गलत है, यानी कि अगर कोई छात्र बहुत प्रफुल्लित हो रहे तो आप भी बड़ा खुशी मना रहे हैं, इससे तो फिर वो क्या होगा कि उनका जो बल है वो और बढ़ेगा, और भी ज़्यादा वो अगली बार इस पर आपको मतलब कि क्लास का जो माहौल है वो बिगाड़े रखेंगे, मतलब कि अनुशासनहीनता बनती रहेगी। अगर आप उनको दंडित करेंगे तो दंडित करने में भी दोस्तों आप जो उनको जानकारी दी जा रहे हैं, यानी कि दोस्तों अगर कोई जो आप सिखाना चाह रहे हैं वो तो वो सीख ही नहीं पाएंगे फिर कभी ना।
यानी कि उनके अंदर हमेशा दंड बना रहेगा। देखिए, आप क्या करेंगे, शिक्षण को सामान्य अवस्था में रखेंगे और इस पर कोई भी उत्तेजना नहीं दर्शाएँगे। ये दोस्तों सबसे बेस्ट है कि अगर कोई ऐसी बात आती भी है तो आप उसको दोस्तों इस तरह से लेंगे कि आप उसको सामान्य अवस्था में रखें और उसमें कोई भी उत्तेजना ना दर्शाएँ, नॉर्मल रखें, जितना आवश्यक हो उतना ही बताएँ, एक्स्ट्रा ना ज़्यादा बताने की आवश्यकता है ना कम, जितना टॉपिक की आवश्यकता है उतना उनको बताएँ और सीरियस टीचिंग करें जिससे कि छात्र हैं वो भी समझ जाएँ कि उनको कैसे वहाँ पर बिहेव करना है। अदरवाइज अगर आप कोई रिएक्शन करेंगे, चाहे वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, इसमें क्या होगा, कहीं ना कहीं अनुशासनहीनता का माहौल ही पैदा होगा। इसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे, सह शिक्षण वाली कक्षाओं में यौन संबंधी बातें करना कैसा है? कदापि ठीक नहीं है। इस पर उतनी बात की जाए जितनी प्रकरण में आवश्यकता है, इस पर विस्तार से चर्चा की जाए ताकि छात्र छात्राओं के मन में शंका ना रहे। उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जैसे कि दोस्तों मैंने अभी आपको बताया कि अगर यौन संबंधी बातें करना सह शिक्षा यानी कि को एजुकेशन वाली क्लासेस जहाँ पर आपके लड़के और लड़की साथ में पढ़ते हैं तो कदापि ठीक नहीं है, बिल्कुल गलत है। देखिए, इस पर उतनी ही बात की जाए जितनी कि प्रकरण में आवश्यकता है, यानी कि अगर आपके पास कोई प्रकरण ऐसा है जहाँ पर इसकी बात करने की आवश्यकता है तो वहाँ पर बात की जानी चाहिए। अब इस पर इतनी भी विस्तार से चर्चा ना करें कि छात्र छात्राओं के बीच में कोई शंका ना रहे, इसका भी कोई मतलब नहीं बनता है। तो इस पर मैंने आपको पहले ही बताया, उतना ही आपने बात करनी है जितनी की प्रकरण में आवश्यकता होती है। स्पेशली दोस्तों कई बार जैसे इलेवन ट्वेल्थ में जो बायोलॉजी के टीचर्स होते हैं तो उनके क्या होते हैं, कई टॉपिक्स होते हैं तो उनको समझाना होता है, तो वो उस पर उतनी ही बात करेंगे जितनी की आवश्यकता रहेगी, उसमें ज़्यादा आपको खुल के डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं। अगला प्रश्न देखेंगे, अध्यापक के रूप में यदि किसी घटना या प्रश्न का मुझे संतोषजनक स्पष्टीकरण नहीं मिलता है तो मैं क्या करूंगा? अगर मैं एज ए टीचर हूं और मुझे किसी प्रश्न का अगर मुझे स्पेशल स्पष्टीकरण नहीं मिल पा रहा है या उसका मुझे उत्तर नहीं मिल पा रहा है तो मैं क्या करूंगा? मैं इसकी कोई विशेष परवाह नहीं करूंगा, किसी ज्ञानी व्यक्ति के मिलने का वेट करता रहूंगा, अपने पूर्व अध्यापकों से संपर्क करूंगा, उस समय तक चैन से नहीं बैठता जब तक कि मुझे उचित स्पष्टीकरण नहीं मिल जाता। अब देखिए, ये जो तीनों हैं, इन तीनों का सार इसी में है, ठीक है, इसका तो नहीं है लेकिन इन दोनों का सार इसी में है, ठीक है। अब इसके अंदर दोनों आ जाते हैं, मैं उस समय तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक कि मुझे उचित स्पष्टीकरण नहीं मिलता, चाहे इसके लिए मुझे इंटरनेट पे खोजना पड़े, चाहे मुझे किसी ज्ञानी व्यक्ति से मिलना पड़े, या फिर मुझे किसी पूर्व टीचर से संपर्क करना पड़े, तो लेकिन मैं सब कुछ करूंगा, लेकिन मैं तब तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक कि मुझे उचित स्पष्टीकरण नहीं मिल जाता। अगला प्रश्न देखेंगे, अच्छा अध्यापक वह है जो अपने विषय में प्रवीण हो, मेधावी एवं परिश्रमी हो, सादा जीवन व्यतीत करता हो, अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो। तो देखिए, इस समय पर आंसर देना अब आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। आपको पता चल लग गया होगा कि एटीट्यूड और एप्टीट्यूड दोस्तों क्या है, बाल केंद्रित है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप अपने सब्जेक्ट में बहुत अच्छे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो तो बहुत लोग अच्छे होते हैं, लेकिन आप उसको कन्वे नहीं कर पाते, कम्युनिकेशन नहीं कर पाते तो बेकार है।
मेधावी भी हैं, परिश्रमी भी हैं, लेकिन फिर भी कोई फ़ायदा नहीं है। अगेन आप अपने बच्चों के लिए क्या कुछ नहीं कर पाते तो बेकार है। सादा जीवन व्यतीत करना ये आपकी पर्सनल चॉइस है, आप सादा जीवन भी व्यतीत कर सकते हो, आप अच्छा जीवन भी व्यतीत कर सकते हो, हाई क्वालिटी लेवल की लाइफ भी जी सकते हो। किसने कहा है कि टीचर को एक सादा जीवन ही व्यतीत करना चाहिए? अच्छे क्वालिटी लाइफ भी दोस्तों वो जी सकता है, लेकिन अपना जो कार्य है वो अच्छे से करे और सच्ची लगन से करे, यानी कि अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो, उनके लिए कार्य करता हो, तो वही अच्छा अध्यापक कहलाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, किसी कक्षा में प्रवेश के लिए एक निश्चित आयु का निर्धारण क्यों आवश्यक है? यानी कि दोस्तों अगर आप किसी क्लास में जाते हैं तो उसके लिए निश्चित आयु क्यों होनी चाहिए? देखिए बहुत अच्छा है, अगर आप मान लेते हैं क्लास सेकंड में एडिशन, एडमिशन लेते हैं तो उसके लिए एक निश्चित आयु रखी गई है। अब ऐसा नहीं कि भैया जो क्लास टेंथ में जो बच्चा एडमिशन ले रहा वो क्लास सेकंड में जो बच्चा ले रहा उन दोनों की आयु सेम रहेगी, आयु में डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है। अब क्यों होना चाहिए? क्योंकि पाठ्यचर्या आयु की विशेष रुचि और मांगों को ध्यान में रखकर ही तैयार की जाती है। दोस्तों जो आपका करिकुलम है वो दोस्तों बहुत ही मनोवैज्ञानिक विधियों पर दोस्तों बना हुआ है, साइंटिफिक दोस्तों बना हुआ है। तो जो विभिन्न आयु है, देखिए हमारी अलग-अलग विशेष अवस्थाएँ होती हैं दोस्तों, जैसे कि शैशव अवस्था होती है, बाल्य अवस्था होती है, किशोर अवस्था होती है, सब में क्या होती है, डिफरेंट रुचियाँ होती हैं हमारी विभिन्न अवस्थाओं में, विभिन्न मांगे होती हैं। तो उनके आधार पर ही दोस्तों हमारा जो करिकुलम है दोस्तों वो तैयार किया जाता है, ठीक है। तो अगर आप किसी टेंथ में पढ़ने वाले बच्चे को अगर आप सेकंड क्लास में भेज देंगे या सेकंड क्लास में बच्चे पढ़ने वाले को टेंथ क्लास में भेज देंगे तो वहाँ पर दोस्तों समायोजन नहीं हो पाएगा, ठीक है। क्योंकि कक्षा के विभिन्न आयु वर्गों के छात्रों होने से छात्रों में समायोजन की कठिनाई होगी, बिल्कुल सही है। क्योंकि अगर आप छात्र हैं, अगर आप खुद ही देखें तो आप अपने समकक्ष आयु के बच्चों के संग ही बैठना पसंद करेंगे, क्योंकि उनकी जो रुचियां होती हैं, मांग होती हैं, आपस में एक दूसरे से, एक दूसरे के कंपेटिबल होती है। अब एक क्लास सेकंड में पढ़ने वाला बच्चा उसकी डिमांड अलग होगी और क्लास टेंथ में पढ़ने वाले बच्चे की डिमांड अलग होगी, तो कभी भी समायोजन उनके बीच में नहीं हो सकता, क्योंकि अध्यापक को सबके साथ समान व्यवहार करने में कठिनाई होगी। बिल्कुल है कि अगर आप एज ए टीचर हैं, आपके सामने क्लास सेकंड का बच्चा बैठा हुआ और एक क्लास टेंथ का है, तो आप उनके लिए अलग अलग बिहेवियर अपनाएंगे। आप सेकंड बच्चे के संग जो व्यवहार करते हैं वो टेंथ के संग नहीं व्यवहार कर सकते। ओके, तो यानी कि उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्राइमरी स्तर पर छात्रों को मातृभाषा के माध्यम से पढ़ाना अच्छा क्यों होता है? आपने देखा होगा कि जो प्राइमरी लेवल है वहाँ पर बच्चों को अपनी मातृभाषा के माध्यम से पढ़ाया जाता है, जो कि हमारी मातृभाषा होती है। इससे बच्चों को क्या मिलता है, शिक्षा का स्वाभाविक वातावरण मिलता है। बिल्कुल है, इससे आपका जो वातावरण है वो आर्टिफिशियल टाइप का नहीं लगता ना। अगर आप बहुत ज़्यादा जैसे अगर अन्य भाषा में बात करेंगे, बच्चे क्या है अपने परिवार से जो भी भाषा सीख कर आते हैं वो क्या कहलाती है, उनकी मातृभाषा कहलाती है, ठीक है। तो जो उन्होंने अपनी भाषा में सीखा है, अब वो वो क्या करेंगे, स्कूल में भी अगर उसी भाषा में सीखेंगे तो उनको दोस्तों जो एक्चुअल वातावरण है वो मिलेगा, ठीक है, यानी कि उनके स्वभाव के अनुसार का वातावरण मिलता है। इससे अध्यापक को अनुभव को बांटने में भी सुविधा होती है। बिल्कुल, इससे कोई भी जो टीचर है वो अपने एक्सपीरियंस को भी दोस्तों उनके संग शेयर कर पाता है, उससे उसको आसानी होती है। तो बिल्कुल सही है, तो बी वाला मतलब सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि दोनों आपका करेक्ट है।
अगला प्रश्न देखेंगे, क्या अभिभावकों को अपने बच्चों को गृह कार्य करवाने में सहयोग देना चाहिए? क्या पेरेंट्स है अपने बच्चों को जो होमवर्क मिलता है उसमें सहयोग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? नहीं, यह अब अभिभावकों पर अतिरिक्त बोझ है। इसके अलावा नहीं, बच्चों को गृह कार्य स्वयं करना चाहिए। हाँ, इससे बच्चे गृह कार्य अवश्य करके लाएंगे। हाँ, इससे अभिभावकों को अपने बच्चों की प्रगति का पता चलता रहेगा। तो देखिए जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन है दोस्तों वो आपका डी है। देखिए इसमें हम ये कहेंगे कि नहीं, अभिभावकों पर अतिरिक्त बोझ है। देखिए कहीं ना कहीं ये भी पॉजिटिव स्टेटमेंट है, लेकिन देखिए अभिभावकों को अगर चाहिए कि अपने बच्चों के बारे में उनको पता चलते रहे, उनकी प्रोग्रेस रिपोर्ट क्या है, तो डेफिनेटली अभिभावकों को अपने बच्चों का होमवर्क करने में मदद करनी चाहिए। और आज के ज़माने में होता ही, लेकिन आज के ज़माने में उल्टा हो रहा है कि बच्चों का सारा होमवर्क अभिभावक ही करे, क्योंकि बहुत ज़्यादा होमवर्क दिया जाता है। तो होमवर्क की भी क्या होती है, एक लिमिट होनी चाहिए। एक बच्चा है उसके लेवल के अकॉर्डिंग ही उसको होमवर्क देना चाहिए। अब आपने देखा होगा ज़्यादातर आपके यहाँ भी अगर छोटे बच्चे होंगे तो अभिभावक ही सारा काम आजकल करके दे रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। कहीं ना कहीं बच्चे को भी इसमें इंक्लूड करना चाहिए और गृह कार्य भी बिल्कुल थोपा नहीं जाना चाहिए, एक लेवल तक ही होना चाहिए। तो यस, बच्चे गृह कार्य अवश्य करके लाएंगे, ये भी सही है, लेकिन इसका जो सही मोटिव है वो यही है कि अभिभावक अपने बच्चों की प्रोग्रेस रिपोर्ट का उनको पता चलता रहेगा और बिल्कुल मदद करनी चाहिए। अगला प्रश्न देखेंगे, क्या अध्यापकों के लिए कोई आचार संहिता होनी चाहिए? क्या आचार संहिता होनी चाहिए उनके लिए? नहीं, इसे लागू करना कठिन है। नहीं, क्योंकि अध्यापन का कार्य बहुत जटिल है। हाँ, क्योंकि उससे उनकी जवाबदेही बढ़ेगी। उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए आचार संहिता बिल्कुल अध्यापकों के लिए होनी चाहिए और इससे दोस्तों इनकी जवाबदेही सुनिश्चित होती है, तो बिल्कुल सही है। हाँ, इससे उनमें जवाबदेही बढ़ेगी, तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? दोस्तों ये प्रवक्ता स्क्रीनिंग एग्जाम में आया हुआ प्रश्न भी है। शिक्षण एक कला है, शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जा सकता है, शिक्षक जन्मजात होते हैं या फिर उपरोक्त सभी। आपको बताना है कि कौन सा इसमें से स्टेटमेंट सही नहीं है। देखिए सबसे पहला जो स्टेटमेंट है, शिक्षण एक कला है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। शिक्षण एक कला है और विज्ञान भी है, तो शिक्षण कला एवं विज्ञान दोनों है, दोनों ऑप्शन दोस्तों इसके करेक्ट है। तो कला तो है ही, विज्ञान भी है, ठीक है। शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जा सकता है, बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। शिक्षकों को प्रशिक्षित करने के बाद ही उनके एप्टीट्यूड को बढ़ाया जा सकता है, यानी कि उनकी जो शिक्षण अभिवृत्ति है, अभिरुचि है, उसको अर्जित की करते हैं शिक्षक, तो उनको बिल्कुल प्रशिक्षित किया जा सकता है। लेकिन शिक्षक जन्मजात होते हैं, ये बिल्कुल गलत है। देखिए ये उसी स्टेटमेंट का बिल्कुल उल्टा है कि शिक्षक जन्मजात होते हैं। शिक्षक जन्मजात नहीं होते दोस्तों, ये अर्जित होता है, ठीक है ना। यानी कि आपका जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं तो वैसे वैसे आप क्या करते हैं, जो शिक्षण अभिरुचि है उसको आप अर्जित करते हैं, ठीक है। तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ये कथन आपका सत्य नहीं है।
अगला प्रश्न देखेंगे, सरकारी स्कूलों की शिक्षा के स्तर को पब्लिक स्कूलों के बराबर लाने का तरीका क्या है? जो आपने देखा होगा कि जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं हमारे, उसमें जो एजुकेशन का स्तर है वो बिल्कुल प्राइवेट स्कूलों के बराबर लाने का के लिए क्या करना चाहिए? क्या सरकारी स्कूल के अध्यापकों के वेतन को घटा दिया जाए? क्या ये सही है? बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। अगर आप अध्यापकों का वेतन घटा देंगे तो इससे क्या शिक्षा का स्तर सुधर जाएगा? नहीं हो सकता। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि आप अध्यापकों का जो पदोन्नति है या वेतन वृद्धि है उसमें उनके शिक्षण के स्तर के आधार पर उनको वो चीज़ें दे सकते हैं, ठीक है ना। यानी कि जैसे आप पब्लिक स्कूलों में देखते हैं, प्राइवेट स्कूल में, प्राइवेट स्कूल में कोई टीचर बहुत अच्छा पढ़ाता है तो वो उसको क्या होता है, उतनी जल्दी प्रमोशन दिया जाता है, उतना उसकी सैलरी बढ़ाई जाती है। तो आप दोस्तों इस चीज़ से उसको जोड़ सकते हैं, लेकिन आप उसके वेतन को घटा दोगे तो भैया फिर वो तो और भी अच्छे से शिक्षण को नहीं कर पाएगा। तो वो तो जरूरी है, पैसा तो एक बहुत बड़ा मोटिवेशन लेकर आता है, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे सरकारी स्कूलों में निगरानी के स्तर को बढ़ाया जाए, दैट इज़ बिल्कुल करेक्ट है। सरकारी स्कूल में आप निगरानी के स्तर को बढ़ाएंगे तो इससे क्या होगा कि आपका स्तर है पब्लिक जो जैसे कि पब्लिक स्कूलों में होता है, वहाँ पर आपने देखा होगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें निगरानी के स्तर को बढ़ाया गया, इवन जो बड़े बच्चे होते हैं उन पर भी ठोस निगरानी रखी जाती है। इसके अलावा सरकारी स्कूलों में सतत मूल्यांकन प्रणाली को ईमानदारी से लागू किया जाए, बिल्कुल सही है। सतत मूल्यांकन प्रणाली क्या मतलब है कि जो आपकी सीसीई चलती है, ठीक है ना, जो आपकी कम्युलेटिव कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन चलता है ना दोस्तों, उसको बोलते हैं, ठीक है। मतलब कि लगातार आपका क्या होता है, मूल्यांकन होता रहता है, ना सिर्फ केवल आप जो एग्जाम में कितने मार्क्स ले रहे हैं उनके आधार पर ही नहीं होता है, वो तो केवल मापन है आपका, मूल्यांकन है, लगातार चलने वाली दोस्तों प्रोसेस होती है। आपका, आप होमवर्क कितना करते हैं, आप क्लास में कितना एक्टिव रहते हैं, आप फिजिक्स मतलब फिजिकल में कितना अच्छा करते हैं, आप एक्स्ट्रा को करिकुलर एक्टिविटी में कितना अच्छा करते हैं, उस आधार पे दोस्तों मूल्यांकन किया जाता है। तो वो बिल्कुल ईमानदारी से लागू की जानी चाहिए। तो देखा जाए तो दूसरा और तीसरा दोनों बिल्कुल करेक्ट है, ये और ये करेक्ट है। अगला प्रश्न देखेंगे, शिक्षा परम धन है, एजुकेशन एब्सोल्यूट मनी है, ठीक है, वो क्यों है बताओ। इसे कोई चुरा नहीं सकता, इसे जितना बांटा जाएगा उतना ही यह बढ़ेगा, इसे कोई छीन नहीं सकता, उपरोक्त सभी। बिल्कुल दोस्तों ये परम धन है। एक शिक्षक के पास दोस्तों ये सबसे बड़ा धन होता है कि उसके पास दोस्तों नॉलेज है, अगर वो नॉलेज है तो वही दोस्तों उसका क्या है, परम धन है। उसके अलावा दोस्तों मर्यादित पद पर आसीन होता है। तो शिक्षक दोस्तों एक तरह से सबसे धनी व्यक्ति है समाज का, क्योंकि वो प्रतिष्ठित पद पर भी होता है, इसके अलावा उसके पास नॉलेज भी होती है। इसे कोई उससे चुरा नहीं सकता, वो जितना नॉलेज को बांटेगा उतना ही उसकी नॉलेज बढ़ती चली जाएगी, इस चीज़ को उससे कोई भी छीन नहीं सकता। इसलिए दोस्तों ये एब्सोल्यूट मनी है, परम धन है। तो उपरोक्त सभी दोस्तों इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों आज के प्रश्न इतने ही करवाएंगे। आई होप कि दोस्तों आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर बताइएगा, हम और भी दोस्तों इसके एमसीक्यू लेकर आएंगे। आज तो दोस्तों ये आपके कुछ ट्रायल एमसीक्यू मैंने आपको करवाए हैं। आई होप कि दोस्तों आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। इस पर और भी दोस्तों आपको एमसीक्यू करवाएंगे।
तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में दोस्तों। जो नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो दोस्तों वो शिक्षण पर आधारित होगा। तो शिक्षण दोस्तों नया टॉपिक आपका स्टार्ट होगा। मिलते हैं अगली क्लास में।